दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी लाल किताब चैनल पर, आज इस विडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक खाली पूल का सपना देखने का मतलब क्या होता है, अगर आप भी एक खाली पूल का सपना देखने का मतलब जानना चाते हैं, तो इस विडियो को ध्यान से प संतोष का प्रतीक है। दूसरी और यह संभव है कि ऐसा सपना जीवन ज्यान, अनुभव, परिपक्वता की ओर इशारा करता है। हो सकता है कि आप हाल ही में किसी बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हो जिसे आपने समाप्त कर दिया है, लेकिन इससे आपको कोई भौतिक लाभ नहीं हुआ। हाला कि आप जानते हैं कि आपने अपने काम के दौरान बहुत सी नई चीजे सीखी है। आपने निश्चित रूप से बहुत अनुभव और शायद कुछ नए कौशल प्राप्त किये हैं। इसलिए खाली पूल आपके व्यापक दिमाग का प्रतीक है, जो हमेशा नए ग्यान को अवशोशित करने और नए क्षमताओं को प्राप्त करने के लिए तैयार रहता है। आपने जो कुछ हासल किया और सीखा है, वह आपको उन बड़ी गलतियों को दोबारा नहीं करने में मदद करेगा जो आपने अतीत में की हैं। आप चुनौती पूर्ण परिस्थितियों का सामना करने के लिए बहुत अधिक तैयार हैं। एक खाली पूल का सपना देखना एक संभावित विट्टिय गलती का प्रतीक हो सकता है। आने वाले समय में आप क्या निर्णय लेते हैं। यदि उनका संबंध पैसों से हैं, तो बहुत सावधान रहें। यह संभव है कि चीजे वैसी नहीं रहने वाली। जैसी आपने कलपना की थी। करने का संकेत है। भविश्य की और एक कदम, कम से कम एक छोटा कदम उठाने की कोशिश करें। अपने लिए कुछ कम महत्वाकांग्शी लक्ष निर्धारित करें। और उन्हें प्राप्त करने के लिए एक योजना बनाने का प्रयास करें। जिस पर आप तिके रहेंगे। और अतीत में जीना बंद कर दें। आप कुछ गलतियों या बुरे विकल्पों से परेशान हो सकते हैं। लेकिन अब यह सब आपके पीछे है। इसके बारे में सोचने का कोई मतलब नहीं है। जो अभी बाकी हैं उस पर ध्यान दे। हो सकता है आप इस समय भावनात्मक समस्याओं का सामना कर रहे हो।